Hello friends, welcome to part 4 of chapter 6 Bhakti Sufi Traditions. So we were discussing in the last video the topic the Chishtis in the subcontinent. इस टॉपिक के अंडर हमने पढ़ा about the life in the Chishti Khanqah. तो इसके अंडर एग्जाम्पल किसका देकर आपने समझाना है आंसर के अंदर? शेख निजामुद्दीन के खानका का, ठीक है, उनके हॉस्पिस का। तो हमने बहुत सारी चीजें इसके अंडर पढ़ ली। अब हम देखते हैं कि शेख निजामुद्दीन के खानका में कौन-कौन लोग आया करते थे। Who were the attendants, who were the visitors. सबसे पहले वो लोग थे जो कि डिसाइपलशिप के लिए आए हैं। दूसरे लोग जो कि एम्यूलेट्स के लिए आए हैं, एम्यूलेट्स मतलब तावीज, ठीक है। थर्ड जो है वो है इंटरसेशन, मतलब कि किसी का भी कोई डिस्प्यूट हो गया है, सो दे वांट कि शेख जो है वो हमारी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर दे, ठीक है। अब कुछ फेमस विजिटर्स में से तीन नाम दिए गए हैं, दो पहले पोइट हैं। फर्स्ट है आमिर हसन सिसजी, सेकंड है आमिर खुसरो। ओके, एंड जो थर्ड पर्सन है जियाउद्दीन बर्नी, ये जो है एक कोर्ट हिस्टोरियन है, ठीक है, दरबार इतिहासकार हैं। अब जैसे आपने पढ़ा कि जो चिश्ती है वो बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंशियल, अ, सूफीज हैं, ठीक है। ऐसा क्यों था? क्योंकि उन्होंने लोकल ट्रेडिशंस को जो है फॉलो करना शुरू कर दिया था। एग्जाम्पल पे हम लेकर समझते हैं कि लोकल ट्रेडिशंस जैसे कि इंडिया के अंदर पहले भी फॉलो किए जाते थे, to bow down in front of the Sheikh, ठीक है, जो वाटर है वो जो बाहर से अटेंडेंट्स आ रहे हैं उन्हें ऑफर करना, ठीक है, इनिशिएट्स का हेड जो है वो शेव करना, हेयर्स वर नॉट अलाउड, ठीक है, उसके बाद जो योगिक एक्सरसाइज है उन्हें प्रैक्टिस करना, ठीक है। अब हम पढ़ने वाले हैं जो चिश्ती डिवोशनलिज्म है, मतलब भगवान के प्रति जो लव है वो कैसे जो है शो किया जाता था, ठीक है। इसके दो तरीके हैं, एक है जियारत, एक है क्वाली। जियारत का क्या मतलब होता है? तीर्थ यात्रा करना, ठीक है। तो क्यों करते थे लोग जियारत? जियारत करने का मेन मकसद होता था बरकत। बरकत का क्या मतलब होता है कि जो सूफीज हैं उनके जो वाली हैं, हमने वाली का मतलब पढ़ा था फ्रेंड ऑफ द गॉड, ठीक है, उनकी जो है ब्लेसिंग्स लेने के लिए, उनकी स्पिरिचुअल ग्रेस लेने के लिए लोग जियारत करते थे, ठीक है। उसके बाद आप ये जो जियारत का प्रोसेस है आप किसके एग्जाम्पल से समझाने वाले हो? ख्वाजा मुनियुद्दीन का जो श्राइन है, उनका जो खानका है, ठीक है, that was the most worshipped shrine, ठीक है, सबसे ज्यादा यहाँ पर जियारत की जाती थी।
ख्वाजा मुनीउद्दीन का जो श्राइन है उसे गरीब नवाज भी बोला जाता है। गरीब निवाज का क्या मतलब है कि ये वो जगह है जहां पर गरीब जो पर्सन है, ठीक है, पुअर जो लोग हैं उनके लिए भी कंफर्ट है, उनके लिए भी आराम है कि उनकी जिंदगी अच्छी हो जाएगी। तो गरीब नवाज का मतलब होता है कंफर्टर ऑफ पुअर, ठीक है। ऐसा क्यों था कि ख्वाजा मुनीउद्दीन का श्राइन बहुत ज्यादा वर्शिप्ड बन चुका था? इसके हमारे चार रीजन बताएंगे आप। फर्स्ट रीजन होगा कि जो ख्वाजा मुनीउद्दीन का श्राइन है वो दिल्ली और गुजरात का जो ट्रेड रूट है उसके बीच में अजमेर पड़ता है, वहां पर है। तो ट्रेड करते हुए लोग आते जाते यहाँ पर विजिट करते रहते थे। सेकंड चीज है जो शेख हैं उनकी ऑस्टेरिटी और पिटी बहुत ज्यादा फेमस थी। ऑस्टेरिटी मीन्स तपस्या, पिटी मीन्स कि उनके अंदर जो रिलीजियस भावनाएं हैं, ठीक है। उसके बाद ख्वाजा मुनीउद्दीन के जो रिलीजियस सक्सेसर्स थे उनके बाद जो लोग आए वो भी बहुत ज्यादा ग्रेट थे, रिलीजियस थे, स्पिरिचुअल थे, ठीक है। फोर्थ रीजन आप बताएंगे कि ये जो श्राइन है उसे रॉयल विजिटर्स की भी पैट्रोनेज बहुत ज्यादा मिलती थी। मतलब कि जो राजा लोग हैं वो भी यहाँ पर बहुत सी फंडिंग प्रोवाइड करते थे और यहाँ पर आते जाते रहते थे, ठीक है। अब एग्जाम्पल से समझ लीजिए, तीन लोगों का एग्जाम्पल है, तीन बड़े राजाओं का। सबसे पहले जो सुल्तान थे जो कि ख्वाजा मुनीउद्दीन के यहाँ पर आए थे उनका नाम है मोहम्मद बिन तुगलक। क्वेश्चन आ सकता है first sultan to visit Khwaja Muinuddin shrine was your Muhammad bin Tughlaq. उसके बाद जो फर्स्ट सुल्तान जिन्होंने यहाँ पर फंडिंग की थी, यहाँ पर कंस्ट्रक्शन के लिए पैसे दिए थे, वो कौन है? सुल्तान घियासुद्दीन खालजी, ठीक है, सुल्तान घियासुद्दीन खालजी। अब हमें पता है कि जो अकबर हैं वो बहुत ज्यादा फेमस थे, ठीक है। अकबर भी जो है यहाँ पर आया करते थे, ठीक है। ये कैसे अट्रैक्ट हुए यहाँ पर आने के लिए? जो यहाँ के डिसाइपल्स थे उनकी स्पिरिटेड सिंगिंग को देखकर बहुत ज्यादा प्रभावित हो गए। मतलब वो कवाली जो है वो इतने प्रेम से गाया करते थे कि इस चीज से अकबर को जो है बहुत ज्यादा अट्रैक्शन हुआ towards the shrine of Khwaja Muinuddin, ठीक है। ये तीन कामों के लिए आते थे। फर्स्ट है न्यू कॉन्क्वेस्ट। अगर इन्हें बहुत बड़ी जंग लड़ने जाना है, ब्लेसिंग लेने आएंगे। जब जीत जाते थे तो दोबारा से जो है thank you कहने आते थे, ठीक है। सेकंड चीज है टू फुलफिल द वोज, मतलब इन्होंने जितनी भी ओथ ले रखी है, प्रतिज्ञा करी है कि अगर मैं जीत जाऊंगा तो मैं वहां पर जाऊंगा, इस चीज के लिए भी वो यहाँ पर आते थे।
थर्ड चीज है जब भी इनके सन का बर्थ हो होगा, मतलब बेटों के जन्म पर जो है अकबर यहाँ पर आया करते थे। ठीक है, बताया गया है कि 1580 से पहले जो अकबर है यहाँ पर 14 टाइम्स आ चुके थे, इसके बाद थोड़ा उन्होंने कम कर दिया था आना, ठीक है, एक तरह से बंद हो गया था। उसके बाद 1568 के अंदर ना इन्होंने जैसे रॉयल पैट्रोनेज प्रोवाइड कर रहे हैं ये सारे किंग्स, तो इन्होंने एक कॉल्ड्रॉन बहुत बड़ा जो है गिफ्ट किया था इस श्राइन को। कॉल्ड्रॉन एक बहुत बड़ा यूटेंसिल होता है जिसके अंदर कुछ बनाया जा सके, ठीक है। उसके बाद इन्होंने यहाँ पे श्राइन के पास जो है एक मॉस्क बनवाने के लिए भी फंडिंग जो है वो दी थी, ठीक है। अब ये तो हो गया हमारा जियारत, ठीक है, जियारत से भगवान के साथ जुड़ा जा सकता है। अब उसके बाद चीज है कि how did the Chishtis remember the God, ठीक है, भगवान को कैसे याद करते थे, ये बड़ा सवाल है। How do Chishtis remember the God, ठीक है, इसकी तीन आंसर्स होंगे। फर्स्ट है कवाली। कवाली जो है एक मिस्टिकल म्यूजिक होता है, मतलब भगवान से कनेक्ट कर देने वाला म्यूजिक होता है, ठीक है। इसे जो लोग गाते हैं वो बहुत ज्यादा ट्रेंड म्यूजिशियंस होते हैं और उन्हें बोलते हैं कव्वाल्स, ठीक है। उसके बाद ये क्यों गाया जाता है, that is to evoke divine ecstasy, मतलब भगवान मिल जाने का जो आनंद है उस चीज को एक्सपीरियंस करने के लिए इसे गाया जाता है, ठीक है। तो जो अमीर खुसरो है इन्होंने एक बहुत न्यू चीज जो है ऐड करी कवाली गाने के प्रोसेस में, ठीक है। जैसे कवाली जो है मान लो इस टाइम पीरियड में गाई जाती थी, अब अमीर खुसरो ने कहा कि हम कुछ लाइंस कवाली गाने से पहले भी बोलते बोलेंगे और बाद में भी बोलेंगे, जिसे कॉल बोला गया, ठीक है, पहले भी और बाद में भी। कॉल एक अरेबिक वर्ड है जिसका मतलब होता है सिंग, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहली चीज कि कैसे उन्हें रिमेम्बर किया जाता है गॉड को। सेकंड है जिक्र, मतलब कि जो भगवान के डिवाइन नेम है उन्हें बोलने से जो है भगवान को याद रखा जा सकता है। तीसरा जो प्रोसेस है उसे बोलते हैं सामा। सामा का लिटरल मीनिंग है ऑडिशन, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, कई लोग बैठे होते हैं और कई रेसिटेशंस की जाती हैं, ठीक है, कुछ बोला जाता है, उसे बिल्कुल ध्यान से सुनना होता है, उसे बोलते हैं सामा, ठीक है। अब हमने ये कर लिया कि चिश्ती की कैसे डिवोशनलिज्म होती थी। अब उसके बाद अगला हमारा टॉपिक देखिए, that is language and communication, मतलब कि कैसे जो है चिश्तीज ने लोकल लैंग्वेजेस के ऊपर एम्फेसिस डाला जिसकी वजह से बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंशियल हो गए, ठीक है। तो ये सिर्फ सामा जो है, सामा एक ऐसी चीज है जो कि लोकल ट्रेडिशंस से उठाई गई चीज है चिश्तियों द्वारा, ठीक है। अब सिर्फ सामा ही ऐसी चीज नहीं थी जो लोकल ट्रेडिशन से अडॉप्ट की गई हो, ये सारी बातें जो हैं वो रिप्रेजेंट करती हैं कि जो चिश्तीज हैं they have adopted the Indian devotional traditions, ठीक है। सबसे फर्स्ट चीज है इन्होंने लैंग्वेज कौन सी यूज करते थे। ये दिल्ली के अंदर जो चिश्तीज थे वो हिंदावी लैंग्वेज बोलते थे। हिंदावी लैंग्वेज वो लैंग्वेज है जो कि हिंदी और उर्दू का मिक्सचर हुआ करता था उस टाइम पर, और ज्यादातर इंडियंस हिंदावी ही बोलते थे, ठीक है। उसके बाद जो बाबा फरीद हैं, इनका जो जितने भी रिटन कॉम्पोजिशंस हैं, ठीक है, ये एक सूफी थे, वो लोकल लैंग्वेज के अंदर लिखते थे, ठीक है। जो बाबा फरीद हैं इनकी काफी कॉम्पोजिशंस गुरु ग्रंथ साहिब के अंदर भी लिखी गई है, तो ये लोकल लैंग्वेज के अंदर जो है लिखते थे, ठीक है। उसके बाद एक एग्जाम्पल दिया गया है कि मसनाविस, मसनाविस का एग्जाम्पल दिया गया है। मसनाविस का क्या मतलब है? दिस मीन्स लॉन्ग पोएम्स, ठीक है, बहुत लंबी लंबी पोएम्स होती थी। एग्जाम्पल इन्होंने दिया है प्रेम आख्यान का, ठीक है। प्रेम आख्यान का क्या मतलब है? एक लव स्टोरी है, ठीक है, जिसे पद्मावत भी बोला जाता है। इसके अंदर बताया गया है कि एक पद्मिनी है, ठीक है, और एक रतन सेन है जो कि किंग थे चित्तौड़ जगह के, ठीक है। ये दोनों एक दूसरे को जो है लव करते थे। इसके बारे में जो है एक लॉन्ग पोएम लिखी गई है और किसके द्वारा लिखी गई है? मलिक मोहम्मद जयासी द्वारा लिखी गई है मसनाविस, जिसका नाम है प्रेम आख्यान, ठीक है, पद्मावत। तो इसको भी जो है जो चिश्तीज हैं वो कभी-कभी सामा के अंदर जो है गाया करते थे, ठीक है। उसके बाद हमारे जैसे बीजापुर एक जगह है कर्नाटका के अंदर, यहाँ पर सूफीज ने अलग तरीके की पोएम्स लिखनी शुरू करी, ठीक है, दखानी लैंग्वेज के अंदर। तो ये जो लैंग्वेज है ना वो उर्दू की ही एक टाइप है, ठीक है, दखानी लैंग्वेज। कर्नाटका के अंदर कई ऐसी पोएम्स बनाई गई सूफियों द्वारा जो कि लोगों द्वारा गाई गई, जैसे जो फीमेल जो लेडीज हैं जो घर का काम कर रही हैं वो करते करते इन सारी पोएम्स को जो है गाते थे, ठीक है। और भी पोएम्स बनाई गई हैं ताकि लोकल ट्रेडिशन के साथ जो है हम मैच कर पाएं, जिन्हें लूरी नामा बोलते हैं और इंग्लिश में लुलैबीज बोलते हैं। ये वो पोएम्स हैं या वो सॉन्ग्स हैं जो कि एक छोटे बच्चे को सुलाने के लिए जो है यूज किए जाते हैं। उसके बाद शादी नामा जैसी पोएम्स और सॉन्ग्स क्रिएट किए गए जो कि शादी के टाइम पे गाए जाते थे, ठीक है। अब जो डेक्कन के अंदर सूफीज थे उन्होंने अपने आप को जो है इन वचनास, जो कि आपको पता है वीर शैवाज की जितनी भी हमें नॉलेज मिलती है वो वचनास से मिलती है, और और इन्होंने जो मराठी अभंग्स हैं, ठीक है, पंधारपुर के, उनकी भी काफी सारी चीजों को अडॉप्ट किया है। तो आप देख सकते हैं इन्होंने ट्रेडिशनल चीजों को कितना अडॉप्ट कर लिया है। अब अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है सूफीज एंड द स्टेट, मतलब कि जो सूफीज हैं, जो चिश्तीज हैं, इनका क्या रिलेशन था स्टेट के साथ। स्टेट का मतलब होता है पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, जिसका आप मतलब निकाल सकते हो कि उस टाइम पर जो राजा हैं उनके साथ इनका क्या कनेक्शन है, क्या रिलेशन है। तो सबसे पहली बात है, देखिए जो चिश्तीज हैं और जो सूफीज हैं वो ऑस्टेरिटी में बिलीव करते थे, मतलब कि तपस्या में बिलीव करते थे, परंतु ये अपने आप को एब्सोल्यूट आइसोलेशन के अंदर नहीं रखते थे, मतलब कि बिल्कुल ही स्टेट के साथ कोई बातचीत नहीं, ठीक है, कोई रिलेशन नहीं, ऐसा नहीं था, ठीक है। जो हमारे शेख हैं वो क्या करते थे, they use to just accept the unsolicited grants and donations, मतलब कि बिना मांगे जो किंग कुछ भी दे रहा है उसे जो है एक्सेप्ट कर लेते थे, कोई भी डोनेशन मिल रही है, ठीक है। तो जो किंग्स हैं वो क्या करते थे, जो हॉस्पिस है मतलब जो खानका है उसके कंस्ट्रक्शन के लिए पैसे दिया करते थे। जो हमारे शेख हैं उन्हें टैक्स फ्री लैंड भी दिया करते थे और पैसा भी दिया करते थे, मतलब कैश में भी जो है इन्हें डोनेशंस देते थे, और काइंड, काइंड मतलब कोई भी सामान दे देना, ठीक है, कैश और काइंड दोनों के अंदर जो है इन्हें गिफ्ट दिए जाते थे। अब जो हमारे शेख हैं वो ऐसे नहीं करते थे कि आ, सब कुछ इकट्ठा करके रख लेना और कुछ बहुत बड़ी चीज खरीदना, पर वो अपनी डेली नीड्स के लिए जो है उन चीजों को यूज करते थे या उन पैसों को खर्च किया करते थे, ठीक है। अब देखिए इन जो शेख है ना, जो सूफीज हैं, उनकी भी मॉरल अथॉरिटी ऐसे बढ़ रही थी। क्यों? क्योंकि इतने बड़े बड़े राजा जो हैं इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं, तो इनकी पावर्स बढ़ रही थी ऐसे, क्योंकि जो लोग हैं इन्हें सपोर्ट कर रहे थे और किंग्स जो हैं इन्हें सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये और भी फेमस हो रहे थे, ठीक है। अब उसके बाद किंग्स ऐसा क्यों करते थे? Because they needed the legitimization. Legitimation का क्या मतलब होता है कि जब आपको देखिए जो किंग है ना वो क्या करते हैं कि बड़े बड़े जो रिलीजियस लीडर्स हैं उन्हें अपने साथ ही रखते हैं, ठीक है, फेवर में ही रखते हैं। क्यों? क्योंकि इतने लोग उन्हें फॉलो कर रहे होते हैं। अगर जनता उन्हें सपोर्ट करेगी तो ही जो किंग है वो वहां पर रह सकता है आराम से, ठीक है। तो रिलीजियस लीडर को अपने साथ रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एग्जाम्पल दे रखा है जो दिल्ली सल्तनत जब टर्क्स द्वारा जो है स्थापित कर दी गई थी, तब उन्होंने उलामा को जो है अपना, उलामा कौन थे, वो लीडर्स थे जो कि सब कुछ एडमिनिस्ट्रेशन को चला रहे थे, ठीक है, हमारे इस्लाम के वो लोग, ठीक है। इनका जो रूल है उन्हें जो है नहीं इम्पोज करना चाहते थे लोगों के ऊपर, क्योंकि इन्हें पता था कि ज्यादातर जो लोग हैं इंडिया के अंदर वो नॉन मुस्लिम हैं, ठीक है। और ये जो हमारी स्ट्रिक्ट जितनी इंटरप्रिटेशन करते हैं ये शरिया की, कुरान की, वो लोग नहीं मानने वाले। तो इन्होंने जो है सूफीज के साथ अपना ज्यादा अच्छा रिलेशन बनाया, ठीक है, दिल्ली सल्तनत ने। क्यों? क्योंकि ये जो है पर्सनल एक्सपीरियंस के ऊपर जो है कुरान को इंटरप्रेट करते थे, ऐसे नहीं कि बिल्कुल ही रूढ़ीवादी ऐसे विचारधारा नहीं रखते थे, इसलिए लोग जो है सिंपली थोड़ा अडॉप्ट कर सकते थे इनकी आइडियोलॉजी को, सूफीज की आइडियोलॉजी को, ठीक है। उसके बाद जो ये हमारे किंग है ना, वो क्या चाहते थे कि जो उलिया है, उलिया का मतलब क्या है, वाली, मैंने आपको समझाया था, वाली एक ऐसे पर्सन है, शेख हैं जिनकी डेथ हो गई है और वो डेथ के बाद जो है भगवान से मिल गए हैं और उन्हें जो है काफी मतलब क्लोजनेस हो गई है गॉड के साथ, तो वो एक तरह से हमारी विश पूरी करवा सकते हैं गॉड से। तो जब ज्यादा वाली होंगे उन्हें उलिया बोलेंगे, काफी सारे वालीज को, ठीक है। इन्हें बहुत ज्यादा सपोर्ट करते थे किंग, और क्या कहते थे कि जब भी मेरी डेथ होगी ना, तब मेरा जो टॉम्ब है, ठीक है, मेरी जो बॉडी है उसे कहाँ दफनाया जाए, that should be near the shrine और द हॉस्पिस। मतलब कि जो हमारा खानका हो गया या फिर जहां पर शेख को जो है दबाया गया है उनके आसपास ही होना चाहिए चाहता हूं मैं। क्यों? क्योंकि उनका जो है कनेक्शन गॉड के साथ बना हुआ है और मेरी आफ्टर लाइफ जो है, मेरी इस जिंदगी के बाद अगली जो जिंदगी होगी वो अच्छी हो जाएगी, ठीक है। तो ये रिलेशन है, ठीक है। उसके बाद काफी कॉन्फ्लिक्ट्स भी थे, जरूरी नहीं है कि इतना सब कुछ अच्छा चल रहा है इनके बीच में तो कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, क्योंकि जो हमारे सूफी हैं वो अपने आप को ट्रीट कैसे करवाना चाहते थे, उनकी कुछ गाइडलाइंस थी, ठीक है। जो स्टेट है, जो किंग है, उनके सामने कैसे कोई भी पर्सन रिप्रेजेंट होगा, उनके सामने झुकेगा, ठीक है, उनके पैर छुएगा, ये सारी चीजों को दोनों लोग जो है सीरियसली ले रहे हैं। इसकी वजह से उनके बीच में जो है थोड़ा कॉन्फ्लिक्ट है कि जो सूफीज है उनके सामने बिल्कुल झुक के जो है लोग बात करते हैं, उसके बाद राजा के साथ भी ऐसा है, तो ये कॉन्फ्लिक्ट है कि कौन बड़ा है, ये चीज जो है प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है। जैसे प्रोस्ट्रेशन एक ऐसी आ, मतलब बॉडी की पोजीशन है कि पूरी बॉडी ऐसे लंबा लेट जाना, ठीक है, तो ये सारी चीजें करना स्टेट को भी बहुत अजीब लगता था इन फ्रंट ऑफ सूफीज, और सूफीज तो है ही, ठीक है, मास्टर्स, उन्हें भी अजीब लगता था, तो ये कॉन्फ्लिक्ट था, ठीक है। तो जो हमारे शेख है ना, उनके लिए भी बड़े बड़े टाइटल्स यूज किए जाते थे, जैसे निजामुद्दीन औलिया है जो हमारे, ठीक है, निजामुद्दीन शेख हैं, उनके फॉलोअर्स उन्हें सुल्तान उल्मा शेख बोलते थे, मतलब कि शेखों के सुल्तान, ठीक है। तो ऐसे बड़े बड़े भी टाइटल्स दिए जाते थे। अब हम अगले टॉपिक पर जा रहे हैं जो कि बात करता है पोएट सेंट्स की, मतलब ऐसे संत जो कि पोएट्री द्वारा अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करते थे, लोगों के ऊपर इम्पैक्ट जो है वो बनाते थे। तो जो टॉपिक है वो है new devotional paths. First person है हमारे कबीर, ठीक है। कबीर जो है इनका जो जीवन है वो फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ सेंचुरी के बीच में पड़ता है। परंतु जो हमारे स्कॉलर्स हैं, हिस्टोरियंस हैं, वो सोचते हैं कि मतलब हमें प्रॉपर एविडेंस नहीं मिला कि हम कह सकते हैं कि इसी टाइम में इनका जो है जन्म और इनकी लाइफ थी, ठीक है। तो जो कबीर हैं उनकी बहुत सी कॉम्पोजिशंस मिलती थी। देखो अभी मैंने चैप्टर के बिल्कुल शुरू में जो समझाया था ना, वो याद रखना जरूरी है कि ये खुद कुछ नहीं लिखते थे, they use to just orally say the poems, ठीक है। और उनके बाद जो है, उनकी डेथ के बाद इनके फॉलोअर्स ने लिखी थी कुछ कॉम्पोजिशंस जो कि फ्लूइड थी, ठीक है। और हेगियोग्राफीज भी जो हैं वो लिखी गई थी by the disciples of Kabir, ठीक है। तो हेगियोग्राफीज और कॉम्पोजिशंस से हमें कबीर के बारे में बहुत सब कुछ पता चलता है। इनकी जो पोएम्स हैं, जो इनकी रचनाएं हैं, वो तीन चीजों के अंदर हमें मिलती है, तीन ग्रंथों में मिलती है। फर्स्ट है कबीर बिजक, ठीक है। कबीर बिजक एक ऐसा ग्रंथ है जो कि कबीर पंथ एक ग्रुप ऑफ पीपल है, इसके द्वारा जो है प्रिजर्व करके रखा गया है, कबीर पंथ द्वारा प्रिजर्व किया गया है कबीर बिजक, ठीक है। कहाँ पर? वाराणसी और यूपी के अंदर, मतलब वाराणसी यूपी के अंदर है और यूपी के की कई और जगहों पर भी कबीर बिजक जो है वो प्रेजेंट है और उसे प्रिजर्व करके रखा गया है। उसके बाद कबीर ग्रंथावली है, ठीक है, जिसे कि दादू पंथ नाम के ग्रुप ने प्रिजर्व करके रखा है राजस्थान के अंदर। तीसरी जो ग्रंथ है उसका नाम है आदि ग्रंथ साहिब, ठीक है। ये जो है सिख जो पीपल हैं उनकी पायस बुक है, ठीक है, उनकी सेक्रेड बुक है। अब जो हमारे कबीर है ना, इनकी जो पोएट्रीज हैं वो बहुत ज्यादा स्प्रेड होती जा रही थी नाइनटीन्थ सेंचुरी के अंदर। बहुत पूरे इंडिया में, मतलब इनकी आइडियोलॉजी इतनी अच्छी थी कि पूरे इंडिया के ऊपर प्रभाव पड़ रहा था। जैसे गुजरात, महाराष्ट्र और बंगाल के अंदर इनकी जो बातें हैं वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। अब इनकी जो लैंग्वेज है उसे बोलते हैं संत भाषा। संत भाषा वो भाषा है जो कि निर्गुण पोएट्स के द्वारा यूज की जाती है। तो ये जो क्वेश्चन है ना, ये आठ मार्क्स में आ सकता है। तो आपको क्या करना है, पूरे चैप्टर को रिलेट करके चलना है। सबसे आप पहले आपको बताना है पोएट सेंट्स कौन है, ठीक है, उनकी कॉम्पोजिशंस कैसे कैसे लिखी जाती थी, जो चैप्टर्स के हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में पढ़ा था। फिर ये जो कबीर है वो निर्गुण पोएट्स की भाषा को यूज करते थे, जिसे संत भाषा बोलते हैं। तो आप निर्गुण शब्द को जो है डिस्क्राइब कर सकते हो, जो मैंने आपको पहले समझा रखा है कि ये किसी भी भगवान को किसी एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में, फॉर्म में नहीं पूछते, ये एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म ऑफ गॉड को जो है वर्शिप करते हैं, ठीक है। दूसरी जो एक पर्टिकुलर स्टाइल है राइटिंग का, उसे बोलते हैं उलट बंसी, ठीक है। इसका मतलब है अपसाइड डाउन सेइंग, मतलब उल्टी बातें, ठीक है।
इसका क्या मतलब है कि कई ऐसी बातें हैं जिनका इन्वर्टेड मीनिंग है, थोड़ा अलग ही मीनिंग है, ठीक है। मतलब जो कबीर हैं उन्हें ऐसे एक्सपीरियंसेस होते थे गॉड के साथ मिल जाने के कि जो कि वर्ड्स के थ्रू जो है ना वो एक्सप्रेस नहीं की जा सकती, गॉड द्वारा बनाई गई नेचर, ठीक है। तो जैसे इन्होंने लिखा है the lotus which blooms without flower, fire raging in the ocean, ठीक है, जो समुद्र है उसके अंदर आग जल रही हो, तो ऐसी सारी चीजें नॉर्मल लोगों को समझ नहीं आ सकती, तो उस भाषा को उलट बंसी बोला जाता है, ठीक है। इस पार्ट के लिए इतना ही। अब हम नेक्स्ट पार्ट में कबीर को कंटिन्यू करेंगे। Till then see you in the next video, bye.